हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं सर शुक्ला आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का ये इंपॉर्टेंट वीडियो हमारे बी ए फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट के लिए होने वाला है। जी हाँ, जो भी हमारे student B A first semester में हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। और दोस्तों इसमें एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस जो हैं, यानी बहुविकल्पीय प्रश्न जो इंग्लिश से रिलेटेड हैं, उसी के बारे में चर्चा की जाएगी। तो ये अंग्रेजी के 75 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो इनको जरूर देखिएगा दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिए। और उससे पहले जो भी हमारे फ्रेंड, जो भी हमारे स्टूडेंट चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हो, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि वीडियो की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो है वो आपको समय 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 मिलती रहे। और आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और, और देखते हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो इस वीडियो में समाहित किए गए हैं, जिनकी परीक्षाएँ जिस भी यूनिवर्सिटीज़ में होने वाली हैं एमसीक्यू टाइप की, यानी बहुविकल्पी प्रश्न जहाँ पर होते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और जहाँ पर लिखित परीक्षाएं होती हैं उनके लिए भी जो वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा ये। आप इसके हिसाब से वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन जो हैं उनकी तैयारी कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट वीडियो हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें समाहित किए गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, who is the writer of the story under the banyan tree. जी हाँ, आप जानते हैं कि ये आपके कोर्स में समाहित है, यूनिट नंबर फाइव में इसको इंक्लूड किया गया है इस स्टोरी को। अंडर द बनियान ट्री जो है ये बहुत ही फेमस स्टोरी है और इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन, उसके बाद और भी जो स्टोरीज हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा। इसके पहले का जो क्वेश्चन है दोस्तों, यानी यूनिट नंबर वन से लेकर फोर तक का यूनिट नंबर हंड्रेड क्वेश्चंस का आपका Model Paper पहले से ही चैनल पर उपलब्ध करा दिया गया। अगर आप लोगों ने उन उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो उसको B A first semester English की प्लेलिस्ट ओपन करके आप उस वीडियो को देख लीजिए। उस वीडियो में दोस्तों एमसीक्यू टाइप के और भी जो वीडियोज हैं उस प्लेलिस्ट में इंक्लूड हैं, 75 क्वेश्चन, 70 क्वेश्चन और 40 या 100 क्वेश्चन करके कई वीडियोज उसमें इंक्लूड हैं, तो उसको आप देख लीजिए, वो वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों और इसमें देखते हैं कि कौन कौन सा। तो पहला यहाँ पर ऑप्शन, चार ऑप्शन दिया गया है, अनीता देसाई, मुल्कराज आनंद या आर के नारायण या मुंशी प्रेमचंद। तो चार ऑप्शन में से दोस्तों आप सारे लोग जानते होंगे कि ये रचना जो है, ये स्टोरी जो है किसकी लिखी हुई है, आर के नारायण साहब की लिखी हुई है। इसी में आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या है, हाउ ओल्ड वाज नाम्बी। ये जी हाँ, नाम्बी इसी का करेक्टर है इस स्टोरी की। तो उसकी जो एज है उसके बारे में पूछा जा रहा है, एट्टी से एट्टी टू या सिक्सटी फोर से सेवेंटी या सेवेंटी टू से सेवेंटी फाइव या डी नंबर ऑप्शन है his definite age is not given in the story. तो ऑप्शन नंबर यही आपका डी वाला ही करेक्ट है दोस्तों। उसकी डेफिनेट एज जो है नाम्बी की इसमें नहीं दी गई है स्टोरी में, तो डी वाले पर आप करेक्ट कर देंगे, इसको टिक कर देंगे। Next question, on which day people of Somal village go to the temple. जी हाँ, किस दिन जो सोमल विलेज के लोग हैं वो टेम्पल को जाते थे, मंदिर में जाते थे।
या तो आगे देखते हैं, जाते हैं तो मंडे या फ्राइडे, ट्यूसडे या सैटरडे, चार ऑप्शन दिया गया है दोस्तों। तो किस दिन जाते हैं, तो यहाँ पर बी वाला आपका ऑप्शन सही है दोस्तों। किस दिन जाते हैं, फ्राइडे अर्थात शुक्रवार को जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। Why was Nambi been called the enchanter in the story? जी हाँ, नाम्बी को इंचेंटर, इंचेटर, इंचेंटर अर्थात जादूगर के रूप में इस स्टोरी में क्यों कहा जाता है? तो because he was the priest of the temple, वो टेम्पल की प्रीस्ट है, पुजारी है। Because he no magic, जादू जानता है। Because he was very old, क्योंकि वो बहुत बूढ़ा था। Because he could spell bound people with his fascinating stories, यानी वो क्या करता था, लोगों को इकट्ठा करता था अपने जो बहुत ही मनोरंजक कहानियाँ या मनोरंजक कहानियाँ सुना करके उन लोगों को एकत्रित करता था। तो यही ऑप्शन दोस्तों आपको आपका जो है डी वाला ही करेक्ट हो जाएगा। वो कहानियाँ सुनाता था और लोग उसकी तरफ आकर्षित होते थे, मनोरंजक कहानियाँ या थोड़ा रोमांच वाली कहानियाँ सुनाता था। Next question, the rest of Nambi's life was one great consummate silence, what is the meaning of consummate? जी हाँ, कंज्यूमेट की क्या मीनिंग है? जो रेस्ट लाइफ थी नाम्बी की, रेस्ट लाइफ बचे बचा हुआ जीवन जो था उसमें बहुत ही ज़्यादा शांत रूप से कंज्यूमेट था। तो इसी की मीनिंग पूछ रहा है, इस वर्ड की मीनिंग क्या होगी? तो यहाँ पर देखते हैं, डेडली, प्योरली या लॉन्ग टर्म या इटर्नल। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा बी वाला, जिस जी हाँ, इसका मतलब क्या है, प्योरली अर्थात शुद्धता, एकदम शुद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the name of Nambi's old friend? जी हाँ, नाम्बी के पुराने मित्र का क्या नाम था दोस्तों? मारी, भक्ति, नासी या साहू। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, तो पहला ऑप्शन ही करेक्ट है, मारी नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें दिया गया है। इसी से रिलेटेड दोस्तों, इसी स्टोरी से रिलेटेड है। Nambi started telling the story of, यानी किसकी स्टोरी उसने कहना शुरू किया था? तो किंग भोज की, किंग अकबर की, या यहाँ पर किंग हरिश्चंद्र या किंग विक्रमादित्य। चार लोगों में से किसकी कहानी उसने सुनाना शुरू किया था दोस्तों? तो उसने ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, किंग विक्रमादित्य की कहानी, यानी राजा विक्रमादित्य की कहानी उसने सुनाना शुरू किया था। Next question, what did Nambi do when he had a story to tell? Nambi क्या करता था कि जब उसके पास एक, या नाम्बी ने क्या किया जब उसके पास एक कहानी कहने के लिए थी? तो बीट अ ड्रम, क्या होता था कि ड्रम को बजाता था, प्ले फ्लूट बांसुरी बजाता था, lit a lamp in the hollow of a banyan tree, banyan tree के मतलब जो बरगद का पेड़ था उसमें जो एक खोखला बना हुआ था जगह जो थी, या जिसको आप खोखली जगह ही कह सकते हैं, लिट अ लैंप। वहाँ पर क्या करता था कि एक लैंप जला देता था, अथवा अथवा क्या करता था, लाइट अ टार्च, एक टॉर्च जलाता था। तो चार ऑप्शन में दोस्तों, चारों में से क्या करता था जब उसे कहानियाँ सुनानी होती थी? तो कहानियाँ जब उसको सुनानी होती थी दोस्तों तो क्या करता था? सी वाला करेक्ट है दोस्तों, lit a lamp in the hollow of a banyan tree, यानी बनियान ट्री का जिसको आप मतलब पेड़ में कुछ जगह बन जाती है, जिसको खोड़हर कह सकते हैं आप भाषा मतलब अपनी भाषा में, तो वो क्या होता है कि उसमें क्या करता था, वो एक क्या करता था, एक लैंप जला के रख देता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Name the goddess whose ideal in placed in the temple, यानी किसके आदर्श, यानी जिस देवी के आदर्श जो हैं उस टेंपल में बताए जाते थे, यानी आप समझ सकते हैं कि किस देवी की पूजा वहाँ होती है थी उस मंदिर में। तो लक्ष्मी की, शक्ति की, सरस्वती या काली की, चार ऑप्शन है दोस्तों। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, शक्ति की पूजा वहाँ पर होती थी। कौन सी देवी की? शक्ति की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nambi is the story in the story is, यानी नाम्बी जो है वो कहानी में है क्या चीज़ है, स्टोरी टेलर है, जगलर है, ऑब्जर्वर है या इंचेंटर है। तो चार ऑप्शन दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए ही सही हो जाएगा। स्टोरी टेलर माने कहानी कहने वाला है, यानी वो कहानी सुनाता रहता था, तो ये ए वाला करेक्ट है। Next question, what is the name of the central character in the story. Central character यानी जो केंद्रीय पात्र है या वो स्टोरी का कौन है इस कहानी का, तो नाम सिंह है, नाम्बी है, राम जी है या समजीत है। तो चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? तो यहाँ पर चारों में से आपका बी वाला ही करेक्ट हो जाएगा, यानी नाम्बी जो है यही मेन कैरेक्टर इस स्टोरी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the name of the village in which the story set, यानी ये कहानी जहाँ पर सेट की गई थी उस इस विलेज का अर्थात उस गांव का क्या नाम था, तो उस गांव का क्या नाम है ये पूछ रहा है। तो पुनियांकरा या कोटायाम या सोमल या धूमल, चार ऑप्शन दोस्तों। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है दोस्तों, सोमल। कौन सा है? सोमल गांव था जहाँ पर इस कहानी को सेट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, R K Narayan is known as, यानी आर के नारायण को किस तरह जाना जाता है, किस रूप में जाना जाता है? A regional novelist, a romantic novelist या एन हिस्टोरिकल नॉवलिस्ट या अ सोशल नॉवलिस्ट, किस तरह के नॉवलिस्ट यानी उपन्यासकार के रूप में उनको जाना जाता है? तो यहाँ पर रीजनल नॉवलिस्ट अर्थात जो क्षेत्रीय उपन्यासकार होते हैं उनके रूप में जाना जाता है, ना कि रोमांटिक या ऐतिहासिक या सामाजिक उपन्यास के रूप में। तो रीजनल नॉवलिस्ट के रूप में आर के नारायण को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the story the banyan tree. जी हाँ, बनियान ट्री के आथर कौन है? तो जाहिर सी बात है अभी आपने जाना कि के आर नारायण साहब ही जो है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाए। हाँ, के आर नहीं आर के नारायण है दोस्तों, इनका नाम जो है आर के नारायण है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अब आगे देखते हैं कि कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है देखते हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, how does Ravi feels at the end of the story games at twilight. जी हाँ, गेम्स एट ट्विलाइट कहानी जो है इसके अंत में अर्थात एंड में रवि जो है कैरेक्टर जो है वो किस तरह का अनुभव करता है, फील्स कैसा महसूस करता है। तो विक्टोरियस, जॉयफुल, प्राउड या इनसिग्निफिकेंट। तो चार ऑप्शन है दोस्तों। तो इनसिग्निफिकेंट वो महसूस करता है यानी अमहत्वपूर्ण महसूस करता है, ये ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how do other children react when Ravi expresses his triumph, यानी अपने विजय को जब वो एक्सप्रेस करता है तो और जो चिल्ड्रन होते हैं और बच्चे किस तरह का रिएक्ट करते हैं ये बताना है आपको। तो चार ऑप्शन है, इग्नोर रवि, रवि को इग्नोर करते हैं, या कॉरेट, हाँ कॉरेट विथ हिम, या कांग्रू कांग्रू कांग्रेचुलेट विथ, हाँ विथ नहीं हिम लिखा हुआ है, फिर does not agree with him. चार ऑप्शन है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए ही करेक्ट है, इग्नोर करते हैं उसको, रवि को इग्नोर करते हैं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं, what was the conflict about when the children started praying, अर्थात जब बच्चे प्रार्थना करना शुरू करते हैं तो किस तरह का संघर्ष होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेयर टू प्ले या who will be the winner या हु विल बी इट या व्हाट डू प्ले. अब यहाँ दोस्तों प्रेइंग लिखा हुआ है या प्लेइंग होना चाहिए था, प्लेइंग, जी हाँ यहाँ प्लेइंग समझ लीजिए कि खेलना शुरू करते हैं। तो वेयर टू प्ले यानी खेलना कहाँ है, who will be the winner कौन जीतेगा, हु विल बी इट कौन होगा, या व्हाट टू प्ले क्या खेलना है। तो ये सारी चीज़ थी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो जाएगा, who will be it. Next question, why did Ravi felt sacred हाँ scared while hiding in the shed. जब वो शेड में छुपा हुआ था तो वो स्केयर्ड यानी अपने आप को भय भयभीत क्यों फील कर रहा था। तो बिकॉज इट वाज डार्क, वहाँ अंधेरा था, बिकॉज देर वाज इंसेक्ट, वहाँ कीड़े, क्योंकि वहाँ कीड़े मकोड़े थे, या बोथ ए एंड बी, या because Ravi could not touch the pillar, वो पिलर को टच नहीं कर पाया। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है दोस्तों। वो जहाँ छिपा हुआ था वहाँ क्या था, कीड़े मकोड़े भी थे और अंधेरा भी था, तो इस कारण से क्या था कि वो अपने आप को भयभीत महसूस कर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Why was the mother not tell letting the children play outside in the beginning of the story, यानी बिगिनिंग ऑफ द स्टोरी कहानी के शुरुआत में जो माता जी थी वो बच्चों को बाहर क्यों नहीं खेलने, यानी आउटसाइड क्यों नहीं खेलने देना चाहती थी, बाहर क्यों नहीं खेलने देती थी। तो आंसर चार ऑप्शन है, because it was not, because it was a windy day, because they would get into a conflict, या because they were too young to play outside. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट है, बिकॉज इट वाज नॉट, यानी वो खेलने का टाइम या समय नहीं था या खेलने की जगह नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि where did the children play, बच्चे कहाँ खेलते थे। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, टेरेस पे या बरामदा में, बरामदा या पोर्च या बालकनी में या पार्क में। चार ऑप्शन है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, बरामदा में खेलते थे बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who become the it after the conflict, यानी इट जो था वो कौन हुआ कॉन्फ्लिक्ट संघर्ष के बाद। तो मनु, रवि, रघु या मीरा, चार में से कौन दोस्तों। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा आपका, रघु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how was the shed, shed कैसा था, झोपड़ी जिसको आप कह सकते हैं। तो स्पूकी, स्मेली, डार्क या all of the, all of these. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी ही करेक्ट रहेगा, यानी वो जो थी वो वहाँ अंधेरा और बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़े, दुर्गंध, ये सारी चीज़ें थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the story Games at Twilight. Games at Twilight का जो आथर है, लेखक जो है वो कौन है? अनीता देसाई, नारायण तारा, हाँ, नयन तारा सहगल या भारती मुखर्जी या माम, जी हाँ यहाँ पर क्या होना चाहिए, कमला मार्कंडे। तो चार ऑप्शन, चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए ही सही है, अनीता देसाई जो है इस स्टोरी की राइटर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the game is played on, कब शुरू हुआ? A dark night, a cold winter evening, a rainy day, a hot summer afternoon. तो गेम कब शुरू हुआ दोस्तों? तो गेम शुरू हुआ था, डी नंबर ऑप्शन करेक्ट है, आ हॉट समर आफ्टरनून, यानी गर्मी के दोपहर के समय में, यानी एक बहुत ही गर्म दोपहर के समय में, गर्मी के दिन में शुरू हुआ था। Next question, why does Ravi lay down on the grass feeling crushed? तो चार option, he was found out, he was neglected, because of his own insignificance या ही वाज डिफीटेड। यानी रवि जो था वो ग्रास पर बहुत परेशान तरीके से क्यों लेटा हुआ था घास पर, तो क्योंकि उसे ढूंढ लिया गया था या उसको नेग्लेक्ट किया जा रहा था या वो अपना महत्व महसूस नहीं कर रहा था या वो हार गया था। चार ऑप्शन है दोस्तों, तो चारों में से ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, because of his own insignificance, यानी उसका कोई विशेष महत्व नहीं था इस कारण से। Next question, where did Ravi hide, Ravi कहाँ छुपा था? तो in a dark room, in a लॉक्ड शेड या इन द टॉयलेट या बिहाइंड अ ट्री, यानी वो कहाँ पर छुपा हुआ था दोस्तों जब ये गेम शुरू हुआ? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है दोस्तों, इन अ लॉक्ड शेड, यानी वो एक शेड में छुपा हुआ था, झोपड़ी में छुपा छुपा हुआ था जो कि बंद थी। Next question, who is the first out in the story? Who is the first out in the story, कौन बाहर आया सबसे पहले स्टोरी में? तो मनु, मीरा, रघु या रवि, चार ऑप्शन है दोस्तों, चारों में से कौन सा सही है? तो चारों में से आपका ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, मनु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the name of the girl character in the story, यानी गर्ल कैरेक्टर जो है उसका क्या नाम था इस स्टोरी में, लड़की जो पात्र थी उसका क्या नाम था? मोनिका नाम था, मीरा या मोहिनी या मारिया नाम था। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है दोस्तों, अभी ऊपर भी ऑप्शन मीरा का मिला हुआ था तो मीरा ही करेक्ट है। Next question, Anita Desai was born, Anita Desai जो है पैदा हुई थी, अनीता देसाई, अनीता नाइम, यानी यह समझ लीजिए कि अनीता देसाई का पहले जो नाम था वो क्या था, अनीता मजूमदार, अनीता रॉय। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट है दोस्तों, अनीता मजूमदार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बेकन वाज बार्न, जी हाँ बहुत ही फेमस, आपके बहुत ही फेमस राइटर जो इंग्लिश एसेइस्ट के पितामह आप कह सकते हैं, जनक कह सकते हैं इंग्लिश एस्से के, फ्रांसिस बेकन, इनके बारे में आ गया है। इनकी कहानी इंक्लूड है आपके कोर्स में दोस्तों। फ्रांसिस बेकन की कौन सी कहानी इंक्लूड है दोस्तों ये भी आपको पता चलेगा आगे चल के। ऑफ स्टडी ऑफ रिवेंज, ये सारी कहानी, ये दोनों कहानियाँ लगभग इनकी इंक्लूड हैं। तो आइए देखते हैं। Bacon was born in the year, Bacon का जन्म किस साल में हुआ था? 1561 में, 1560 में, पंद्रह सौ बासठ में या 1571 में। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, तो पहला ऑप्शन ही करेक्ट है, यानी बेकन का जन्म जो हुआ था 1561 ईस्वी यानी 1561 में इनका जन्म हुआ था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how many essays were first published by Bacon, यानी पहली बार बेकन जो है कितने एस्से का प्रकाशन बेकन ने किया है, उनके द्वारा प्रकाशित किया गया। 10 8 7 9, कितने एस्से दोस्तों? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट है दोस्तों, 10 एस्से का प्रकाशन जो है पहली बार उन्होंने किया था। फिर क्वेश्चन है, of studies appeared in which edition of Bacon essay, यानी बेकन एस्से के, बेकन साहब के एस्से के किस प्रकाशन में, व्हिच एडिशन, किस प्रकाशन में ऑफ स्टडीज अपीयर हुआ दिखा, फर्स्ट प्रकाशन में या सेकंड में या थर्ड में या फोर्थ में। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी करेक्ट है, सेकंड प्रकाशन में जो है ये ऑफ स्टडीज जो है वो प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what of Studies displays, what of studies displays यानी क्या चीज़ ये डिस्प्ले करता है, क्या प्रदर्शित करता है ऑफ स्टडीज जो इनकी रचना है। Wide learning, deep scholarship, sound wisdom या ऑल ऑफ these. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा आपका D number, all of these, यानी ये सारी चीज़ें जो है ये प्रदर्शित करता है। वाइड लर्निंग यानी बहुत ज़्यादा लर्निंग शिक्षा होनी चाहिए, डीप स्कॉलरशिप मिलनी चाहिए, साउंड विजडम शुद्ध ज्ञान होना चाहिए, ऑल ऑफ these यानी ये सारे करेक्टर मतलब सारे गुण जो हैं ये होने चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the father of Francis Bacon? Francis Bacon के पिता कौन थे? Sir Nicholas Bacon, sir Charles Bacon या सर जॉन बेकन या नन ऑफ these. चारों ऑप्शन में से दोस्तों ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, सर निकोलस बेकन इनके पिताजी का नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेकन साहब से रिलेटेड ही है। Who was the mother of the France, who was the mother of Francis Bacon? जी हाँ, फ्रांसिस बेकन के माता का क्या नाम था? चार ऑप्शन, तो एन कुक नाम था या एनी जेम्स नाम था या मेरी बेकन या जूली बेकन। तो चार ऑप्शन है दोस्तों। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट है, एनी कुक आपका इनका नाम था। क्या नाम था इनकी माता का? एनी कुक नाम था। Next question, when did Francis Bacon die? यानी फ्रांसिस बेकन साहब की मृत्यु कब हुई? 1613, 1613, 1620, 1620 या 1626, 1626 या 1627, 1627। तो इनकी मृत्यु दोस्तों हुई थी 1626, 1626 में, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी वाला करेक्ट है। Next question, Bacon's work में भी डिवाइडेड इनटू, यानी बेकन के वर्क को कितने भाग भागों में आप बांट सकते हैं? तो टू क्लासेज, दो वर्गों में, थ्री क्लासेज, फोर क्लासेज या नन ऑफ these. तो बेक, बेकन की जो रचनाएं उनके वर्क हैं इसको आप बांट सकते हैं दोस्तों थ्री क्लासेज, अर्थात बी वाला करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, out of obscure style of Bacon the essays have to be read. Essay को किस तरह पढ़ना चाहिए दोस्तों? तो फास्ट, स्लोली या डीपली या इन थियो इंथुसियास्टिकली, यानी किस तरह आपको पढ़ना चाहिए? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है, स्लोली स्लोली पढ़ना चाहिए, धीरे धीरे दोस्तों, बी वाला करेक्ट है। Next question, how many essay were composed by Bacon? Bacon के द्वारा कितने एसे प्रकाशित किए गए? 50, 40, 58 या 60, कितने एसे की रचना की, निबंधों की रचना की बेकन ने? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है दोस्तों, 58 अर्थात अट्ठावन। Next question, Bacon's essay deal with a variety of topic like, किस तरह की विभिन्न वैरायटीज के टॉपिक को उन्होंने, मतलब उनके एस्से जो है किस तरह के टॉपिक पर लिखे जाए गए हैं ज़्यादातर, तो पॉलिटिकल थे, रिलीजियस थे, बोथ ए एंड बी या नन ऑफ these. तो चारों ऑप्शन में से दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट है, बोथ ए एंड बी, अर्थात पॉलिटिकल, राजनैतिक और धार्मिक दोनों तरह के एस्से जो है बेकन साहब ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year of studies was published, यानी ऑफ स्टडीज जो थी ये रचना किस साल प्रकाशित हुई थी? 1610, 1612, 1620 या 1622। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, 1612 अर्थात 1612 में इसका प्रकाशन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट पर्पज स्टडीज सर्व, किस तरह का उद्देश्य जो है शिक्षा जो अध्ययन जो है वो किस तरह के उद्देश्य को पूरा करता है? क्रिएशन, ऑर्नामेंट्स, इनोवेशन या इन्वेंशन, किस तरह का? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है दोस्तों, ऑर्नामेंट्स अर्थात आभूषण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what kind of view simple man have about studies, साधारण व्यक्ति का जो विचार है स्टडीज के प्रति, अध्ययन के प्रति, वो क्या होता है? एडमायरिंग होता है, क्रिटिसाइजिंग होता है, इंटरटेनिंग या एक्साइटिंग होता है। तो चार ऑप्शन दोस्तों, चारों में से क्या होता है? एडमायरिंग जी, क्या होता है दोस्तों? एडमायरिंग, प्रशंसनीय। Next question, how many type of books are recommended by Bacon for studies, Bacon साहब के द्वारा कितनी तरह की बुक्स जो हैं वो पढ़ने के लिए बताई गई हैं? तो 3 टाइप्स, 4 टाइप्स, 6 टाइप्स या नन ऑफ दीज. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट है दोस्तों, 3 टाइप्स यानी 3 तरह की किताबें। Next question, Bacon's famous से ऑफ स्टडीज फुल ऑफ, किस तरह से भरा हुआ था एकदम इनका एस्से जो है, अफोरिज्म, क्रिटिसिज्म, एडमिरेशन या एक्साइटमेंट। तो यहाँ पर दोस्तों ए वाला करेक्ट है, अफोरिज्म अर्थात कहावतों से भरा हुआ था इनका एस्से, कहावतों, कहावतों से भरा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, Lamb began his career as, यानी लैम्ब साहब ने अपना कैरियर किस तरह से शुरू किया था दोस्तों? पोएट के रूप में, राइटर के रूप में, नॉवलिस्ट या स्टोरी राइटर के रूप में। तो यहाँ पर लैम्ब साहब ने अपना कैरियर जो है किस तरह से शुरू किया था दोस्तों? इन्होंने एक कवि के रूप में, पोएट के रूप में शुरू किया था। Next question, Lamb speaks of his father under the name of, यानी किस नेम से अपने पिता को बुलाते थे? लॉवेल, मैरियट, मिस्टर एच या नन ऑफ दीज. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट है दोस्तों, लॉवेल जो है इस नाम से अपने पिता को पुकारते थे। आगे देखते हैं next question, it is in prose that Lamb the poet is to be found, who said. ये सेंटेंस किसने कहा था दोस्तों? जॉर्ज सैम्पसन ने, या कॉम्पटन रिकेट ने, या हडसन ने, या ओलिवर एल्टन ने? चारों में से कौन कहा था दोस्तों? तो चारों में से ये बात दोस्तों कही थी, ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट है, जॉर्ज सैमसन ने ये बात कही थी कि it is in prose that Lamb the poet is to be found, यानी प्रोज में भी लैम्ब के जो कवित्व रूप है उसको पाया जा सकता है। तो ये यानी कवित्व का गुण जो है उसको पाया जाता है। तो ये बात किसने की कही थी? तो जॉर्ज सैमसन ने बात कही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, children love to listen to stories about their elders when they were children, who said. ये बात किसने कही कि बच्चे जो थे वो अपने एल्डर्स से कहानियाँ सुनना चाहते हैं कि जब वो बच्चे थे, कहने का मतलब कि अपने एल्डर्स के बचपन की कहानियाँ वो सुनना चाहते हैं अपने बड़ों की। तो ये बात किसने कही है इस कहानी में? तो Lamb in Dream Children, Lamb ने बात कही है, या Lamb in Modern Gallantry, Modern Gallantry में उन्होंने कही है, या लैम्ब इन पुअर रिलेशंस, यानी उनकी रचनाओं के ना, नाम है दोस्तों, पुअर रिलेशन में उन्होंने कही है, या लैम्ब साहब ने बैचलर कंप्लेंट्स में ये बात कही है। तो चारों में से किस में कही है दोस्तों? तो ये दोस्तों इन्होंने कहा है पहले में ही, यानी लैम्ब इन Dream Children, यानी Dream Children ही जो ये चैप्टर है आपके कोर्स में समाहित है दोस्तों। इसका एक्सप्लेनेशन का वीडियो भी अपलोड कर दिया गया है, उसको भी आप लोग देख सकते हैं, पहले से ही अपलोड है। प्लेलिस्ट ओपन करके आप B A first semester English की आप देख सकते हैं आसानी से। Next question, what was Lamb's father, Lamb के पिता क्या थे? An owner of a company, a clerk to Mister Samuel Salt, या a peon in South Sea company, या नन ऑफ these. चारों में से दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट है, a clerk of Mister Samuel Salt, यानी सैमुअल साल्ट के वो क्या थे? क्लर्क थे। Next question, the last essay of Elia was published in, यानी last essay of Elia, Elia का मतलब दोस्तों लैम्ब से मतलब है, तो कब प्रकाशित हुआ उनका अंतिम एसे? 1830, 1825, 1820 या 1833। तो 1833 यानी 1833 में प्रकाशित हुआ था। Next question, when Lamb died what was his age, यानी लैम्ब की जब मृत्यु हुई तो उनकी एज कितनी थी? 59, 40, 86 या 70। चार ऑप्शन दिया गया है दोस्तों, तो चारों में से आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, 59 अर्थात 59 वर्ष के थे। Next question, Charles Lamb was born in London on, Charles Lamb London में पैदा हुए थे, कब पैदा हुए दोस्तों? टेंथ फरवरी 1775 या ट्वेल्व फरवरी 1773 या फोर्टीन्थ जनवरी 1776 या सेकेंड मार्च 1772। चार ऑप्शन दोस्तों, तो चारों में से ए वाला ही करेक्ट है, 10 फरवरी 1775 को लैम्ब साहब का जन्म लंदन में हुआ था। Next question, he has referred in his essay Dream Children about, किसके बारे में दो ये उन्होंने बताया है इस इससे Dream Children में किसके बारे में उन्होंने बताया है, अपनी माताजी, अपनी his mother, his father, his grandmother, his grandfather. तो चारों में से दोस्तों ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, his grandmother. Next question, Lamb was bachelor, married, divorce या his father's only सन, अपने पिता के इकलौते पुत्र। तो ए वाला करेक्ट है दोस्तों, बैचलर थे। क्या थे दोस्तों? बैचलर थे, यानी अविवाहित जिसे आप कह सकते हैं। Next question, he loved with, वो किससे प्रेम करते थे? Alice Winterton, Mary Lamb, Echideria, Echideria या मेरी फील्ड। चार ऑप्शन दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट है, एली विंटरटन से वो प्रेम करते थे। वो का मतलब, ही का मतलब यहाँ पर कौन है दोस्तों? Charles Lamb साहब। कौन? Charles Lamb साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when was, when was Joseph Addison born? जी हाँ, जोसेफ एडिसन साहब से रिलेटेड अगले राइटर हैं आपके, इनकी रचना आपके वीडियो, आपके कोर्स में इंक्लूड है। तो यहाँ से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन इनसे रिलेटेड दोस्तों, when was Joseph Addison born, यानी जोसेफ एडिसन साहब का जन्म कब हुआ था? चार ऑप्शन दोस्तों, 1627, 1672, 1628 या 1682। चार ऑप्शन दोस्तों, चारों में से बी वाला करेक्ट है, 1672 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, यानी 1672 में। Next question, Addison took his mother, हाँ, his masters degree in in the year, यानी अपनी मास्टर डिग्री उन्होंने कब प्राप्त की थी? 1679, 1697, 1687 या 1617। तो चार ऑप्शन दोस्तों, चारों में से आपका बी वाला करेक्ट है, 1697 यानी 1697 में उन्होंने मास्टर डिग्री प्राप्त की थी। Next question, Addison died in the year, उनकी मृत्यु कब हुई थी एडिसन साहब की? 1709, 1719, 1729 या 1339 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है दोस्तों, 1719 यानी 1719 में। Next question, the number of essay contributed by Addison in the Tatler was more than, यानी जितने एसे उन्होंने, एसे का योग, एसे का मतलब निबंध का योगदान एडिसन साहब ने टाटलर जो एक पत्रिका थी उसमें किया, वो किससे ज़्यादा थे? 20 यानी 20 से ज़्यादा, 25 25 से ज़्यादा, 30 अर्थात 30 से ज़्यादा या 40 अर्थात 40 से ज़्यादा। तो कितने एसे थे दोस्तों? यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा डी वाला, यानी 40 से ज़्यादा, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। Next question, Addison is given the credit of inventing which type of essay, यानी एसे एडिसन साहब को किस तरह के एसे के एसेइस्ट के रूप में जाना जाता है? Personal essay, literary essay, periodical essay या नन ऑफ these. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा सी वाला, पीरियाडिकल एसे, अर्थात एडिसन साहब को आवधिक निबंधकार के रूप में जाना जाता है।
Next question, in which magazine the essay Sir Roger at Church appeared? जी हाँ, बहुत ही फेमस इनकी रचना Sir Roger at the Church जो एडिसन साहब की रचना है, ये किस एसे में प्रकाशित हुई थी? टाटलर में, गार्जियन में या स्पेक्टेटर में या नन ऑफ दीज? चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? तो यहाँ पर चारों में से आपका सही हो जाएगा स्पेक्टेटर में, यानी सी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट रहेगा। इसी पत्रिका में, इसी मैगजीन में इसका प्रकाशन हुआ था Sir Roger at the Church का। Next question, in which issue of the Spectator the essay Sir Roger at Church appeared? यानी कितने इशूज में इसको अपीयर किया था? 110, 111, 112, 115। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, हंड्रेड, हंड्रेड एंड ट्वेल्व अर्थात एक सौ बारह। Next question, what is true about Sir Roger de Coverley? Sir Roger de Coverley के बारे में क्या चीज़ सही है? ह्यूमरस या यंग मैन या फैशनेबल या ऑल ऑफ दीज? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, सर रोजर डी कवर्ली क्या थे? ह्यूमरस मजाकिया भी थे, यंग मैन युवा भी थे, फैशनेबल भी थे। तो चारों ऑप्शन सही, तीनों ऑप्शन सही है, तो चौथा करेक्ट। अब यहाँ पर देखते हैं सर रोजर इज आ, यानी सर रोजर क्या थे? मर्चेंट थे, स्क्वायर थे, लैंडलॉर्ड थे या बोथ ए एंड बी? तो यहाँ पर बी वाला कर, डी वाला करेक्ट है दोस्तों, स्क्वायर भी थे, लैंडलॉर्ड भी थे। Next question, Sir Roger at Church appeared in, कहाँ अपीयर हुआ? टाटलर, स्पेक्टेटर, गार्जियन या नन ऑफ दीज? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है दोस्तों, गार्जियन। यहाँ पर ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए वाला ही करेक्ट रहेगा दोस्तों, कहाँ पर? टाटलर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Sir Roger at Church was published in, कब इसका प्रकाशन हुआ दोस्तों? 1711, 1709, 1710 या नन ऑफ दीज? तो चारों में से कहाँ कब इनका प्रकाशन हुआ दोस्तों? तो 1711 अर्थात 1711 में इसका प्रकाशन हुआ। Next question, Sir Roger is a person of, किस तरह के व्यक्ति थे सर रोजर हैं? तो singular behaviour, humorous nature, serious nature या बोथ ए एंड सी। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा दोस्तों, सीरियस नेचर के व्यक्ति थे। Next question, who was Sir Roger? Sir Roger कौन थे? पॉलिटिशियन थे, नाइट थे, बिजनेसमैन थे या नन ऑफ दीज? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर आपका सी वाला करेक्ट हो जाएगा, बिजनेसमैन। क्या करेक्ट रहेगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी वाला आपका करेक्ट रहेगा, बिजनेसमैन, अर्थात क्या थे वो? एक बिजनेसमैन थे। तो ये आपके वेरी इंपॉर्टेंट जो 75 क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो गए इस वीडियो में। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपने विचार टाइप कर सकते हैं, अपना सजेशन आप लोग टाइप कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।